नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे Daily Current Affairs में 3rd September 2021 के न्यूज़ पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPOSI, Delhi police and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग एग्जाम के लिए भी यह हेल्प करेगी। तो now we have to discuss first segment is national affair, यानी राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है Rajiv Gandhi Orang National Park renamed as Orang National Park. जैसा कि आप लोग जानते होंगे, कुछ दिन पहले ही हम लोगों ने चर्चा किया था कि खेलों का सबसे हाईएस्ट जो अवार्ड था Rajiv Gandhi खेल रत्न अवार्ड का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड रख दिया गया। तो इसी क्रम में असम में Rajiv Gandhi ओरंग राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर ओरंग राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया, यानी ओरंग के पहले ये जो Rajiv Gandhi जुड़ा हुआ था इसे हटा दिया गया। तो यह इसलिए कहा जा रहा है कि वहाँ का जो ट्राइबल कम्युनिटी है, ओरंग जनजाति भी पाई जाती है, तो उन लोगों ने मांग उठाई थी, जिसके 48 घंटे के अंदर राज्य सरकार ने यह निर्णय लेकर के Rajiv Gandhi के नाम को हटा दिया। अब यह Orang National Park कहला रहा है, तो यह ध्यान रखेंगे। और ओरंग राष्ट्रीय उद्यान यह जो है असम के दरांग और सोनितपुर जिले में ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट पर, यानी ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तरी तट, यानी ऐसे बह रहा था, यहाँ पर वो अवस्थित है। और यह 79.28 स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। 1985 में यह एक सेंचुरी था और 1999 में एक राष्ट्रीय उद्यान इसे घोषित किया गया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, ये असम में यह ब्रह्मपुत्र नदी आ रही है, जिसे अरुणाचल प्रदेश में दिहांग दिबांग के नाम से जाना जाता है। तिब्बत में इसे कहा जाता है सांगपो, और चीन में जारलुंग इसे कहते हैं। तो इस तरह से अलग-अलग नाम है। और ब्रह्मपुत्र को असम में जब लोहित नदी इसमें मिलती है तो ब्रह्मपुत्र कहलाती है। तो ये Orang National Park है, इसका नाम पहले Rajiv Gandhi Orang National Park होता था। तो यह ध्यान रखेंगे, यह महत्वपूर्ण है। और देख रहे हैं ना, यह ब्रह्मपुत्र नदी भी यहाँ गोलपाड़ा की पहाड़ी से मुड़ जाती है और बांग्लादेश में इसे जमुना कहते हैं, J A M U N A, ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Maharashtra government has decided to set up world class science invention city in Pune named after Rajiv Gandhi. तो महाराष्ट्र सरकार ने पुणे में विश्व स्तरीय विज्ञान आविष्कार शहर स्थापित करने का निर्णय लिया है, जिसका नाम Rajiv Gandhi के नाम पर रखा जाएगा। तो यानी इससे पहले जो इसी महीने घोषणा की थी महाराष्ट्र सरकार ने IT award की, महाराष्ट्र IT award के लिए भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अवार्ड Rajiv Gandhi के नाम से उन्होंने घोषणा की। इसके साथ साथ महाराष्ट्र सरकार ने पुणे का जो पिंपरी चिंचवाड़ है, अब यह इस शहर का नाम जो है पूर्व प्रधानमंत्री Rajiv Gandhi के नाम पर रखा जाएगा, यानी इस विज्ञान सिटी जो है इसका नाम, और इस पर जो खर्च लागत आएगी 191 करोड़ रुपीस आएगी। अब ये जो इसका नाम होगा Rajiv Gandhi science discovery city का नाम इसे रखा जाएगा। तो Bharat Ratna Rajiv Gandhi science discovery city इसका नाम। और 8 एकड़ में बनने वाली यह सिटी 2013 में बनकर तैयार हो चुके पिंपरी चिंचवड़ साइंस पार्क के निकट होगी। और यह सिटी चीन, सिंगापुर आदि देशों में बने साइंस पार्कों की तर्ज पर बनाई जा रही। इससे विज्ञान के प्रति छात्रों में रुचि पैदा की जाएगी, इसका उद्देश्य ही यही है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Indian Navy sign agreement with BEL for anti drone system, यानी anti-drone system के लिए भारतीय नौसेना ने भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के साथ करार किया है। तो यह जो है लेजर तकनीक पर आधारित यह सिस्टम ड्रोन को जाम कर मार गिरा सकता है। The defence ministry claim that this is the first indigenous anti drone system that has been inducted into the arm force fleet, यानी यह रक्षा मंत्रालय का दावा है कि यह पहला स्वदेशी anti-drone system है जो सशस्त्र सेनाओं के बेड़े में शामिल किया जाएगा। तो यह this novel anti drone system has been prepared by DRDO। किसके द्वारा बनाया गया है? DRDO, defence research development organisation, and is being produced by BEL, यानी उत्पादन कौन कर रहा है? BEL कर रहा है, ये ध्यान रखेंगे। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण करार है और यह स्वतंत्रता दिवस के मौके पर और साथ-साथ राज गणतंत्र दिवस पर परेड में भी इस सिस्टम का पहला इस्तेमाल किया गया था। यहाँ पर इसके बारे में सारी बातों को हम लोग जिक्र किए हैं। और यह जो है इसके साथ अलावा थल सेना और वायु सेना में भी BEL से इन anti-drone system का करार आगे किया जाएगा। अब बढ़ते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स में। Why does China want to capture Bagram airbase? तो ये बगराम जो एयरबेस है या एयरपोर्ट है, यह क्यों इतना महत्वपूर्ण, क्यों चर्चा में है? पूरा विश्व जो है इसकी ओर देख रहा है कि आखिर इसका स्ट्रेटजिक पॉइंट ऑफ व्यू से, सामरिक दृष्टिकोण से इसका क्या महत्व है, क्यों चीन इस पर अपना कब्जा चाहता है, क्या यह भारत के खिलाफ जो है कह सकते हैं पाकिस्तान का इस्तेमाल में भी कर सकता है मतलब चीन। तो इस तरह से चूंकि वर्तमान जो तालिबान वहां पर आधिपत्य हुआ है, तो यह भारत के लिए थोड़ा चिंता का विषय है कि पड़ोसी देश दोनों, हमारे जो उत्तर में पड़ोसी देश हैं, एक तरफ चीन है तो एक तरफ पाकिस्तान है, और तालिबान भी एक तरह से देखा जाए तो पाकिस्तान समर्थित सरकार है। तो ऐसे में भारत को बहुत सूझबूझ के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा। तो इंडियन अमेरिकन डिप्लोमेट, जो भारतीय मूल की अमेरिकी राजनयिक, संयुक्त राष्ट्र में अमेरिका की पूर्व दूत निक्की हेली ने यह चेतावनी दी है कि चीनी ड्रैगन अफगानिस्तान के बगराम हवाई अड्डे पर कब्जा कर सकता है और यह वही एयरबेस है जहां अमेरिकी सेना पूरे इलाके में सैन्य हमले करती थी। तो he also said, she also said that China can use Pakistan to further strengthen its position against India. और उन्होंने इस बात के लिए भी आगाह किया है कि चीन पाकिस्तान का इस्तेमाल भारत के खिलाफ कर सकता है। तो यह क्यों अहम है बगराम हवाई अड्डा? Why is Bagram airport important? अमेरिकी सेना ने करीब 20 साल तक कब्जा बनाए रखने के बाद इस साल जुलाई में बगराम वायुसेना अड्डे को रात के अंधेरे में छोड़ दिया था, जो अफगानिस्तान में उसका अहम सैन्य अड्डा था। हालांकि इस बात के लिए अमेरिकी सेना की काफी आलोचना हुई थी। Bagram airbase is one of the best airport in the entire area, यानी उस क्षेत्र का सबसे अच्छे एयरपोर्ट में से एक है। और it has the facility of two runway and it is very easy to get to from the capital Kabul, यानी काबुल से आना जाना बेहद आसान है। This airbase has always been under the control of the army, तो यह सेना के नियंत्रण में रहा है और काबुल से इस एयरबेस की दूरी मात्र 40 किलोमीटर है, तो इसलिए यह महत्वपूर्ण है। तो चीन की बगराम हवाई अड्डे पर क्यों है नजर? तो in view of the strategic importance of Bagram airport, China want to occupy it, चूंकि राजनीतिक दृष्टिकोण से सामरिक, सामरिक महत्व की वजह से चीन उस पर अपना कब्जा चाहता है। If this happen then China will strengthen its hold in the whole of Afghanistan, यानी चीन पूरे अफगानिस्तान पर अपनी पकड़ को मजबूत कर लेगा। It could turn into another foreign base for the Chinese military. In future, Chinese intention is to plunder the natural wealth of Afghanistan and take it to its country. यानी वहां की जो प्राकृतिक संपदा को वहां पर कहा जा रहा है कि लिथियम, सोना, तांबा, यह सब खूब सारी मात्रा में अभी भंडार है, अभी उसको ठीक से खोज ही नहीं की जा चुकी है। तो ऐसे में जो है चीन इन सब पर अपना अधिकार जमाएगा और उसके साथ-साथ पाकिस्तान की सहायता से भारत में भी अशांति फैलाने का प्रयास कर सकता है। तो यही कारण है कि उसकी यह नज़र है, चीन इस पर कब्जा अपना चाहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बगराम है, इधर अपना भारत है और इधर चीन है, एकदम देख रहे हैं ना बगल से ही, और ऊपर तजाकिस्तान है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट स्कीम में Sagarmala Project. तो यह 31 जुलाई 2015 को जो है इसका शुभारंभ किया गया था। हालांकि यह महत्वाकांक्षी परियोजना अटल बिहारी वाजपेयी जी ने 2003 में ही इसकी घोषणा की थी, लेकिन शुरुआत इसकी फिर जाकर के 2015 से, मार्च 2015 में ही प्रधानमंत्री मोदी ने घोषणा की और फिर यह बेंगलोर से इसको स्टार्ट कर दिया गया था। तो इसका उद्देश्य यह है कि development of ports and connecting them with road rail transport को कनेक्ट करना।
और जैसे यह जो तटीय क्षेत्र है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव एक छः किलोमीटर, इन सबको अंदर के जो स्टेशंस हैं रेलवे के द्वारा इनको जोड़ना। तो केंद्रीय जहाज रानी मंत्रालय की इस परियोजना की अनुमानित लागत 70,000 करोड़ रुपए निर्धारित की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मानचित्र से आपको ज़्यादा समझ में आएगा। और यहाँ पर अब ये भी देखिए, ये अलग राज्य बन गया है लद्दाख और यह जे एंड के। तो ये जो है इस तरह से इसको जोड़ने का पूरा प्लान है। और दोस्तों इससे जो है देश के सकल घरेलू उत्पाद को भी आगे बढ़ाने में सहायता मिलेगी, लोगों को रोजगार मिलेगा। तो केंद्र सरकार मेक इन इंडिया के तहत सागरमाला परियोजना की शुरुआत की गई थी, तो यह ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में Project Hangul की बात करेंगे। तो ये hangul is breed of red deer of the European reindeer species. तो यह यूरोपियन रेंडर स्पीसीज का लाल हिरन जो है यह एक नस्ल है। और hangul is a species of red deer found in northern India, specially in Kashmir. खासकर कश्मीर, हिमाचल प्रदेश के चंबा, इन सब क्षेत्रों में पाया जाता है। और यह जम्मू कश्मीर का राज्य पशु भी है। और हंगुल का वैज्ञानिक नाम है सर्वेस एलाफस हंगलू। याद रखेंगे, सर्वेस एलाफस हंगलू। और यह ऊंची पहाड़ियों, जंगलों और वादियों में पाया जाता है। भारत में इसका निवास स्थान मैंने बताया ना, कश्मीर घाटी और हिमाचल प्रदेश का चंबा जिला है। इट इज ऑल्सो कॉल्ड इस कश्मीरी टैग या कश्मीरी बारहसिंघा या कश्मीरी टैग स्टैग के नाम से जाना जाता है। इसे कश्मीरी स्टैग कहा जाता है। Red deer are mostly found in cold region of Europe. तो यह यूरोप के ठंडे क्षेत्रों में पाया जाता है। यह कश्मीर में मुख्यतः दाचीगाम नेशनल पार्क है, वहां पाया जाता है। तो दोस्तों 1970 में इसकी संख्या को देखते हुए जम्मू कश्मीर की सरकार और विश्व वन्य जीव निधि यानी वर्ल्ड वाइड फंड के साथ मिलकर हंगुल प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई थी। और this endangered animal has been included in the red data book of IUCN। तो ये IUCN की रेड डाटा बुक में भी इसे शामिल किया गया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों बुक्स एंड अवार्ड्स में। Indian biologist wins global award for turtle conservation. दोस्तों यह कछुआ संरक्षण के लिए यह भारतीय जीव विज्ञानी हैं, पहली बार बेहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार ये 2006 से दिया जा रहा है दोस्तों। इसे कछुआ संरक्षण के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है, जो कि हमारे भारतीय शैलेंद्र सिंह ने यह पुरस्कार जीता है। तो इस सप्ताह की शुरुआत में टर्टल सर्वाइवर अलायंस के मुख्यालय द्वारा जारी एक प्रेस विज्ञप्ति में कहा गया कि कुछ प्रजातियों के लिए जैसे रेड क्राउन रूफ टर्टल, इसका जो वैज्ञानिक नाम है बाटागुर कचुगा, नॉर्दर्न रिवर टेरेपिन, इसका नाम है Batagur baska, and black soft shell turtle, इसका नाम है निल्सोनिया नाइग्रिकन्स। तो इस तरह से doctor Singh and his team effort are the last hope for their survival in the country. तो इन तीनों प्रजातियों को बचाने का कार्य इन्होंने किया, यही कारण है कि यह अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया। तो पहला बेहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार 2006 में अमेरिका के एडवर्ड ओ मोल को दिया गया था और यह पुरस्कार 2006 में ही एंडर्स रोजिन और रिक हडसन द्वारा इसे स्थापित किया गया था। तो बेहलर जो है बहुत बड़े कछुआ संरक्षण वादी थे और वर्तमान में पुरस्कार में 5000 डॉलर का मानदेय दिया जाता है और it is widely considered the Nobel Prize of turtle conservation and biology. तो इसे व्यापक रूप से कछुआ संरक्षण और जीव विज्ञान का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है, ये भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। Axis Bank ties up with Bharat Pay to expand its merchant acquiring business. तो एक्सिस बैंक जो निजी क्षेत्र की ऋणदाता बैंक है, अपने मर्चेंट एक्वायरिंग बिजनेस का विस्तार करने के लिए भारत पे के साथ समझौता किया है। तो private sector lender Axis Bank has tied up with Bharat Pay to expand its merchant acquiring business in the country. As a part of the partnership, Axis Bank will be the acquiring bank of BharatPe's point of sale business Bharat Swipe and will provide acceptance of credit and debit card for merchant associated with Bharat Pay. तो इस तरह से भारत पे से जुड़े व्यापारियों के लिए क्रेडिट और डेबिट कार्ड की स्वीकृति प्रदान करेगा। और दोस्तों पूरे देश में फैले 6 लाख से अधिक पीओएस टर्मिनलों के साथ एक्सिस बैंक भुगतान स्वीकृति व्यवसाय में तीसरा सबसे बड़ा पीओएस यानी पॉइंट ऑफ सेल प्राप्त करने वाला बैंक है और एक महीने में लगभग 19,000 करोड़ रुपए का वॉल्यूम को यह संसाधित करता है। उधर वही दूसरी तरफ देखा जाए तो भारत पे की जो पीओएस मशीन है, भारत स्वाइप के पास 16 शहरों में 1 लाख का स्थापित आधार है, जो प्रति माह 1400 करोड़ रुपए का प्रसंस्करण करता है। इस तरह से यह दोनों ने करार किया है। एक्सिस बैंक के बारे में देख लीजिए, 1993 में इसकी स्थापना हुई थी। अमिताभ चौधरी सीईओ हैं। अहमदाबाद में इसका स्थापना की गई थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। अब बढ़ते हैं स्पोर्ट न्यूज में। Tokyo Paralympic 2021, Indian athletes Praveen Kumar win silver medal in men high jump T sixty four final. तो यानी टोक्यो पैरालंपिक 2021 में भारतीय एथलीट प्रवीण कुमार ने पुरुषों की ऊंची कूद टी सिक्सटी फोर फाइनल में रजत पदक जीत लिया। ये नोएडा के रहने वाले हैं और इस तरह से ऊंची कूद में भारत का चौथा पदक है। तो ब्रिटेन के ब्रूम एडवर्ड्स जोनाथन ने 2.10 मीटर की छलांग लगाकर स्वर्ण पदक जीता। वहीं पोलैंड के लेपियाटो मासिएजो ने कांस्य पदक जीता, ब्रॉन्ज मेडल। और हमारे देश के प्रवीण कुमार ने सिल्वर मेडल जीता। तो यह टी सिक्सटी फोर है क्या आपके मन में आ रहा होगा? टी सिक्सटी फोर स्पर्धा में वे खिलाड़ी भाग लेते हैं जिनके पैर किसी वजह से काटने पड़े थे और कृत्रिम पैर के जरिए खड़े होकर चलते हों, तो उनको टी सिक्सटी फोर कैटेगरी में रखा जाता। हालांकि वर्तमान में प्रवीण टी फोर्टी फोर कैटेगरी से आते हैं, वह टी सिक्सटी फोर में भी हिस्सा ले सकते हैं। तो इस तरह से पदकों की संख्या चार हो गई किसमें? ऊंची कूद में सिर्फ है, यानी मरियप्पन थंगवेलु, शरद कुमार, निषाद कुमार पहले ही पदक जीत चुके हैं और इस तरह से चार पदक हो गए हैं। तो इस तरह से टोक्यो पैरालंपिक में इतिहास में अगर बात की जाए, अब तक का यह सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। क्योंकि पूरे पैरालंपिक का भी आगे मैं आपको एक आंकड़े दिखाऊंगा। तो अभी तक भारत ने दो स्वर्ण, छह रजत, तीन कांस्य, तो यानी टोटल ग्यारह पदक हो गए हैं और पदक तालिका में भारत छत्तीसवें स्थान पर है। तो यहाँ पर आप देखिए नाइनटीन सिक्सटी एट में मात्र दस खिलाड़ी गए थे और इस बार सबसे बड़ा खिलाड़ी संगठन गया है, चौवन लोगों का प्रतिनिधित्व गया है। और सोचिए कि यहां से लेकर के यहां तक में टोटल पदकों की संख्या बारह और इस वर्ष टोक्यो ओलंपिक में अभी तक ग्यारह पदक हम जीत चुके हैं। देख रहे हैं ना, दो गोल्ड है, फिर इसके बाद यह देख रहे हैं सिल्वर मेडल है, छह हो गया और तीन जो है ब्रॉन्ज मेडल है। अब बढ़ते हैं, Cristiano Ronaldo has become the all time leading goal scorer in men's international football, यानी Cristiano Ronaldo men's international football से सर्वकालिक अग्रणी गोल करने वाले खिलाड़ी, यानी सबसे अधिक गोल करने का कीर्तिमान स्थापित किया है। और ये कहाँ के हैं खिलाड़ी? पुर्तगाल के हैं। इसकी कैपिटल लिस्बन है। तो रोनाल्डो अब अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में सबसे अधिक गोल करने वाले फुटबॉलर बन गए हैं। उन्होंने यह रिकॉर्ड आयरलैंड के खिलाफ विश्व कप क्वालिफायर के एक मैच में बनाया। उन्होंने दो गोल किए, जिसकी वजह से इनके एक सौ ग्यारह गोल हो गए। तो इस तरह से रोनाल्डो ने एक सौ अस्सी यानी वन एटी मैच था इनका, जिसमें एक सौ ग्यारह गोल इन्होंने किया है। इससे पहले ईरान के खिलाड़ी अल्देई का रिकॉर्ड था, जो कि जिसका एक सौ नौ गोल का रिकॉर्ड था, उसे पीछे करते हुए इन्होंने एक सौ ग्यारह गोल। अब बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट डेज में। दोस्तों आज स्काई स्क्रैपर डे है, यानी गगनचुंबी जो इमारतें होती हैं, ऊंची ऊंची इमारतें, उसका दिवस है। हर साल तीन सितंबर को मनाया जाता है और skyscraper day started in twentieth century, बीसवीं शताब्दी में हुआ था। और दुनिया की सबसे पहली गगनचुंबी इमारत अठारह सौ पचासी में शिकागो में पूरी हुई थी और यह केवल एक सौ अड़तीस फीट लंबी थी और यह सिर्फ दस मंजिला इमारत ही थी। और बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे ऊंची और गगनचुंबी इमारत है। ये देख रहे हैं ना, स्वतंत्रता दिवस पर पूरा जो है तिरंगा के कलर में वहां पर वह सराबोर हो गई थी। तो इस तरह से शंघाई टावर भी दुनिया की जो है सबसे तेज लिफ्ट वहां पे बनाई गई। दुनिया में सबसे ज़्यादा गगनचुंबी इमारतों की संख्या एशिया में ही है।
दुनिया में 308 की संख्या के साथ हांगकांग में अन्य शहरों की तुलना में सबसे अधिक गगनचुंबी इमारतें हैं। चीन में 57 मंजिला गगनचुंबी इमारत सिर्फ 19 दिनों में बनाई गई थी, सोचिए। अब बढ़ते हैं दोस्तों, तो इंडियन नेशनल मूवमेंट चल रहा था। आज हम लोग अंतिम चरण में, यानी 1935 से लेकर के 1947 तक आज भारत को हम लोग स्वतंत्र करा। 1935 के पूर्व महात्मा गांधी द्वारा जो संचालित किया जा रहा था सविनय अवज्ञा आंदोलन की प्रगति चरम पर थी। भारतीयों को संतुष्ट करने के लिए अंग्रेजी सरकार अनेक प्रयास उस समय कर रही थी और 1935 ईस्वी का भारत सरकार अधिनियम पारित हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप इस सविनय अवज्ञा आंदोलन को बंद कर दिया गया। और इस अधिनियम के प्रावधान के अनुसार ही 1937 में निर्वाचन हुए, जिसमें से 6 प्रांतों में कांग्रेस को सफलता मिली और कांग्रेस के नेतृत्व में अनेक प्रांतों में सरकार का गठन हुआ। 1937 में जो पहला अधिवेशन था वह फैजपुर अधिवेशन था, जो कि गांव में हुआ था और उसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। और दोस्तों 1938 का जो हरिपुरा अधिवेशन था, कांग्रेस का अधिवेशन, इसमें महात्मा गांधी ने सुभाष चंद्र बोस के नाम की चर्चा की थी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस बने थे। और यह इक्यावनवां सम्मेलन था जिसमें इक्यावन बैलगाड़ियों के साथ सुभाष चंद्र बोस पहुंचे और पूरी तरह से पूरे भारत में चर्चा का विषय हो गया। अंग्रेज भी देखने लगे कि यह कौन सा व्यक्तित्व है। और ऐसे में गरम दल एक तरह से देखा जाए तो क्रांतिकारी विचारधारा के थे, महात्मा गांधी नरम दल के थे। बाद में इन दोनों के विचारों में थोड़ा बहुत समस्या आने लगी। यही कारण है कि उन्नीस सौ उनतालीस का जो त्रिपुरी अधिवेशन, देखिए पहला हरिपुरा एच और टी, तो हरिपुरा के बाद त्रिपुरी अधिवेशन में महात्मा गांधी नहीं चाहते थे कि ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, यही कारण है। लेकिन बहुत सारा एक धड़ा इनके सुभाष चंद्र बोस के साथ आ गया। तो ऐसे में महात्मा गांधी ने पट्टाभी सीतारमैया को इनके खिलाफ चुनाव में खड़ा कर दिया और उस तरह से उस चुनाव में पट्टाभी सीतारमैया की हार हुई, जिसकी वजह से महात्मा गांधी काफी नाराज हुए और उन्होंने कहा यह पट्टाभी सीतारमैया की हार नहीं, यह मेरी हार है। और इस तरह से उस समय सुभाष चंद्र बोस काफी बीमार भी पड़ गए थे और लोग जो है उसमें काफी अंदरूनी कलह चल रही थी कांग्रेस में, जिसकी वजह से उन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस में ही इस्तीफा दे दिया और उन्नीस सौ उनतालीस में ही उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कर दी। और दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस में ही विश्व युद्ध भी शुरू हो गया था और इस विश्व युद्ध में अंग्रेज कह रहे थे कि भारत तुम्हारे साथ है ही, लेकिन इस बार भारत साथ देने की सोच ही नहीं रहा था।
फिर 1940 में तीन महत्वपूर्ण घटनाएं हुई। एक अगस्त प्रस्ताव आया वाइसराय लिनलिथगो का, और 1940 में ही मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान बनाने की मांग भी कर दी, और महात्मा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन भी चला दिया इन सब के विरोध में। और दोस्तों 1941 में यानी 1941 में रविन्द्रनाथ टैगोर की मृत्यु हो गई थी, और 1941 में ही जो है सुभाष चंद्र बोस भारत से जर्मनी को निकल गए थे। और फिर आता है 1942 का क्रिप्स मिशन। तो क्रिप्स मिशन ये हालांकि असफल रहा था, लेकिन क्रिप्स मिशन क्या है कि सितंबर 1941 में जापान ने मित्र राष्ट्रों का साथ देने की युद्ध में घोषणा कर दी और ब्रिटिश सरकार ने युद्ध में भारतीय सहयोग और सहायता प्राप्त करना बहुत आवश्यक समझा। इसके अतिरिक्त उसे यह भी आशंका हुई कि उक्त स्थिति का लाभ उठाने के आशय से कहीं भारत की जनता भी उसके विरुद्ध आक्रमण न कर दे। अतः 1942 में अप्रैल में भारत की वैधानिक समस्याओं का हल करने के लिए अंग्रेज सरकार ने सर स्टेफोर्ड क्रिप्स को भेजा। कहाँ? भारत। और क्रिप्स ने भारत को औपनिवेशिक स्वराज देने और साथ ही भारत से अलग होकर रहने की इच्छा रखने वाले प्रांतों को पृथक रहने के अधिकार देने की सिफारिश की, किंतु इन सिफारिशों से भारत का प्रत्येक राजनीतिक दल सहमत नहीं था। अतः क्रिप्स मिशन असफल हो गया और कांग्रेस ने खारिज कर दिया। अब द्वितीय विश्व युद्ध में भारत को अंग्रेजों के कब्जे से स्वतंत्र कराने के लिए आजाद हिंद फौज एवं इंडियन नेशनल आर्मी नामक सशस्त्र सेना का संगठन भी किया गया था। और भारत छोड़ो आंदोलन अब यहीं पर महत्वपूर्ण हो जाता है, इसकी भी चर्चा कर दिया जाए भारत छोड़ो आंदोलन की। तो यह क्रिप्स मिशन की असफलता से भारतीयों को यह विश्वास हो गया कि अंग्रेज सरकार उन्हें स्वराज्य नहीं देना चाहती। अतः अत्यंत जो है क्रुद्ध होकर 1942 में 8 अगस्त को अंग्रेजों के विरुद्ध अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ने अपने अधिवेशन में भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव भेजा और इस प्रस्ताव के पास होने के पश्चात भारत में भारत छोड़ो के नारे बुलंद होने लगे और महात्मा गांधी जैसे बड़े नेताओं को बंदी बना लिया गया, कांग्रेस को अवैध संस्था करार दे दी गई और इस तरह से चारों तरफ रेल तार आदि तोड़े जाने लगे, स्टेशन, डाकघर, थाने जलाए जाने लगे, हजारों व्यक्ति पुलिस और सेनाओं को गोलियों का शिकार और बड़ी संख्या में जेल में ठूंस दिया गया। तो जितने भी प्रथम पंक्ति के नेता थे इन सबको जेल में डाल दिया गया। तब इसके बाद द्वितीय पंक्ति के नेता इस पर आए, जयप्रकाश नारायण, उषा मेहरा, आसफ अली, यह सब लोगों ने बहुत अच्छे से इसको संचालित किया। तो इस तरह से करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने ही दिया था। फिर 1900 अब यहाँ द्वितीय विश्व के समाप्त हो जाने पर कांग्रेसी नेताओं को जेल से छोड़ दिया गया। उसी वर्ष 1945 में लॉर्ड वेवेल ने अपनी घोषणा की, जहां ब्रिटिश सरकार भारत का पूर्ण स्वराज्य देना चाहती है, वेवेल योजना आ जाती है। लेकिन क्या इस वेवेल योजना का कोई निकलता है सॉल्यूशन? तो इसमें पूर्ण स्वराज देने की बात की गई, लेकिन प्रधान सेनापति को छोड़कर अन्य सभी सदस्य भारतीय होंगे, पर मुस्लिम लीग इससे असहमत थी और यह घोषणा क्रियान्वित नहीं की जा सकी। तो इस तरह से अब जो है प्रधानमंत्री एटली, तो इस तरह से यहाँ पर ध्यान रखेंगे, शिमला सम्मेलन 25 जून 1945 को सभी राजनीतिक दलों का सम्मेलन किया गया। नौसेना विद्रोह ये भी बहुत जबरदस्त था, इसे भी ध्यान रखेंगे। और प्रधानमंत्री एटली की घोषणा की 15 मार्च 1946 को भारत को स्वतंत्र करने का आश्वासन दे दिया और उसी के उसमें कैबिनेट मिशन का आगमन होता है 23 मार्च 1946 को। ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्य, उसमें Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps और एवी अलेक्जेंडर। अब इसमें भी पूछा जाता है कैबिनेट मिशन का अध्यक्ष कौन था, तो कैबिनेट मिशन का अध्यक्ष याद रखिएगा पैथिक लॉरेंस था, ये भी ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से पैथिक लॉरेंस कैबिनेट मिशन प्रकाशित हुआ 16 मई 1946 को और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस भी 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा मनाई गई। 292 सीट के लिए चुनाव हुए, जिसमें से 208 सीटें जीतकर कांग्रेस आई और 73 सीटों पर मुस्लिम लीग जीत हुई। तो इस तरह से अंतरिम सरकार का गठन किया गया 2 सितंबर 1946 को और नेहरू जी को प्रधानमंत्री, यानी अब देखिए अध्यक्ष तो वाइसराय ही रहेगा, इनको उपाध्यक्ष बनाया गया और विदेशी मामले ये सब इनको दिए गए और उसमें उस मंत्रिमंडल को याद रखिएगा, उसको हम पॉलिटी में चर्चा करेंगे। फिर जो है 3 जून 1947 को माउंटबेटन ने भारत विभाजन योजना रखी और इस तरह से 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान, 15 अगस्त 1947 को भारत, दो राज्यों का गठन हुआ। और इस तरह से संविधान निर्माण के बाद 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक होती है और 26 जनवरी 1950 को भारत एक गणतंत्र के रूप में अवतरित हुआ और इस तरह से प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बनाए गए। इस तरह से हमारा देश स्वतंत्र हुआ 1947 में। अब आगे की चर्चा इसको संविधान में और अच्छे से करेंगे। और अब देखिए यह कल के प्रश्नों का उत्तर है। कई लोगों ने लोकटक झील लगा दिया है, तो प्लीज इसको ठीक कर लीजिएगा, डल झील होगा जो तैरता हुआ एटीएम। इस प्रश्न को काफी लोगों ने गलत किया है, प्लीज इसको ठीक कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं नीतू गौतम, साई तेजा डुग्गी, ज्योति गर्ग, दिलीप कुमार, एस के, रुपिंदर कौर, सूरज उपाध्याय, तितली मैती, रीना एम, अग्नेश्वर चटर्जी, दिव्यांशी, गौरव सिंह, अनु धामा, आरटी शर्मा, मनीष गौर, एकता, संजय नेगी, Swagatika Dalai, Vinod Jaiswal, Swapnika Singh, Mili, Abhinav Mishra, Mohammad Tausif Ansari, Muskan Haroon Sheikh, doctor B L Dewangan, Golu Paswan, Ravi Patel, Prateek Gandotra, Sandeep Yadav, S Kundan, Renu Bala, Taufa Shaba Tashkeen, इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिया है। आज आशा करता हूं कि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उत्तर देंगे। तो आज आप लोगों के सामने पहला प्रश्न है, the name of Rajiv Gandhi Orang National Park has been change to Orang National Park, in which state is this park located? किस राज्य में है जो कि नाम बदल दिया गया? तो मणिपुर में है, मेघालय में है, असम में है या नागालैंड में? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which organisation has the Indian Navy recently sign an agreement for the first anti drone system? तो पहले anti-drone system के लिए भारतीय नौसेना ने हाल ही में किसके साथ करार किया है? डीआरडीओ के साथ, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के साथ या भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के साथ या इनमें से कोई नहीं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which country is Bagram airport located? Bagram हवाई अड्डा किस देश में स्थित है? Pakistan, Afghanistan, Kazakhstan, Iran. And next question है, in which year was the Hangul project started? Hangul परियोजना किस वर्ष शुरू हुई थी? 1965 में, 1970 में, 73 में या 75 में? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian biologist has recently won the Behler turtle conservation award for turtle conservation? यानी कछुओं के संरक्षण के लिए बेहलर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड किस भारतीय को मिला? और ये पहले ऐसे भारतीय हैं और इस जो बेहलर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड है इसे कछुआ संरक्षण का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। तो यह किसे मिला है? शैलेंद्र सिंह को, डॉक्टर बसंत सिंह को, प्रोफेसर एम विजयन को या डॉक्टर लालजीत सिंह को? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which private sector bank has tied up with Bharat Pay to expand its merchant acquisition business in the country? यानी निजी क्षेत्र की किस बैंक ने देश में अपने व्यापारी अधिग्रहण व्यवसाय का विस्तार करने के लिए भारत पे के साथ करार किया है? ICICI bank, Axis bank, HDFC bank, Yes bank. And next question है, how many medal has India won so far in high jump event the Tokyo Paralympic? यानी अभी तक टोक्यो ओलंपिक में ऊंची कूद में कितने पदक भारत ने जीता है? 2, 3, 4, 5। हालांकि अगर टोटल बात की जाए तो टोटल 11 पदक हो गए हैं, 8 रजत, 2 गोल्ड और 3 कांस्य पदक। अब बढ़ते हैं, Cristiano Ronaldo is a football player from which country? Argentina, Portugal, Spain या ब्राजील? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the skyscraper day, यानी गगनचुंबी इमारत दिवस कब मनाया जाता है? 31 अगस्त, 1 सितंबर, 2 सितंबर या 3 सितंबर? एंड लास्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is false? The Forward Bloc was form on 1 May 1939 by Subhash Chandra Bose. यानी फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन 1 मई उन्नीस सौ उनतालीस को सुभाष चंद्र बोस ने किया था। सितंबर 1939 में द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ।
1941 में रविन्द्रनाथ टैगोर की मृत्यु हुई। In September 1942, under the leadership of Mahatma Gandhi, the Congress launched individual Satyagraha movement, यानी व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन 1942 में चलाया गया। तो इसमें से कौन सा कथन असत्य है यह बताना है। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।